Hello everyone, good morning to all. तो स्वागत है आप सभी का फिर से न्यूज़पेपर सेशन में। और चलिए शुरू करते हैं आज का न्यूज़पेपर। तो उसके पहले ध्यान दें कि corona virus as you know फैल रहा है, तो सावधानी बरतें, तो आप सुरक्षित रहेंगे तो सब कुछ सुरक्षित रहेगा, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो आज हमारी पहली न्यूज़ है वो वैक्सीनेशन को लेकर के है। तो जो अपोजिशन ने कहा था कि वैक्सीन की शॉर्टेज दिख रही है, तो उसी से जुड़ा हुआ है कि बोला गया है कि vaccination go down as states face shortage. तो गो डाउन का मतलब होता है कि कम हो जाना, कि मतलब जो वैक्स टीकाकरण चल रहा था वो कम हो गया, मतलब जो उसका स्तर था वो नीचे आ गया। एज स्टेट, स्टेट्स राज्य, जो राज्य हैं कई सारे, उन्होंने किसकी शॉर्टेज फेस की। और सेंटर से स्टॉक्स रिप्लेनिश्ड, रिप्लेनिश्ड का मतलब पुनः भर देना। तो सेंटर से, सेंटर का मानना है कि स्टॉक को फिर से रिप्लेनिश्ड कर दिया बेस्ड ऑन प्रोडक्शन, मतलब जैसा जिस हिसाब से प्रोडक्शन हो रहा है, उत्पादन हो रहा है, उसी हिसाब से जहाँ पर जितना भेजा जाना चाहिए उसने भेज दिया है। और जो स्टेट है वो ये कह रहे हैं कि कम से कम एट डेज़ का, वन वीक का तो दो ही वैक्सीनेशन दो ताकि चलता रहे। और नेक्स्ट न्यूज़ जो हमारी है वो सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हुई है। तो people, people are free to choose religion. तो जो लोग हैं वो क्या हैं, फ्री हैं कि चूज़ करने के लिए कि रिलीजन जो धर्म अपनाना चाहते हैं अपना सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला है। क्यों बोला है कि एक प्ली जो याचिका दायर की गई थी कन्वर्जन को लेकर के, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसका जवाब देते हुए बोला है कि 18 साल के ऊपर अगर हैं तो आप जो भी धर्म चुनना चाहें आप उसके लिए स्वतंत्र हैं, उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं करेगा। नेक्स्ट न्यूज़ जो है कि civilian was released in exchange for commando. जो कल हमने देखा कि एक हमारे जो कमांडो हैं माइस्ट वाले जो केस में रिलेटेड, तो उनके चलते जो सुकमा में जो अटैक हुआ था तो उसके चलते एक लोगों को उसमें रिलीज़ किया गया था, लेकिन पुलिस ने बोला जो राकेश्वर, राकेश्वर थे उनके चल, राकेश्वर को जब वहाँ से छोड़ा गया तो उनके चलते साथ में एक किसको एक रिलीज़ किया गया, किसको, सिविलियन को, है ना। तो जो वहाँ सुप्री पुलिस है उसने बोला कि उसने अभी किसी को अरेस्ट नहीं किया था और Maoist had abducted the CRPF जवान, और माइस्ट ने किसको एबडक्ट किया था, सीआरपीएफ जवान को एबडक्ट किया था, मतलब उनका अपहरण किया था। नेक्स्ट है centre steps in to roll back fertiliser prices. तो सेंटर है ना steps in in to roll back, roll back का मतलब क्या होता है, शुरू करना एक तरह से, है ना, कि बैक फर्टिलाइजर प्राइसेस। तो move after meeting with manufacturers, मतलब मैन्युफैक्चरर्स के बाद में बोला क्या गया कि a day after fertiliser production announce the sharp forty percent, forty six percent to Eight point three percent hike in the prices, citing higher raw material cost. The central government intervene on Friday and ensure roll back even though fertilizer prices are no longer regulated, है ना। जो और साथ ही में बोला गया कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट है ना केमिकल्स फर्टिलाइजर मनसुख के जो मांडविया हैं said prices would remain unchange for now. मतलब उन्होंने बोला है कि central steps in to roll back fertilizer prices, मतलब कि जो प्रोडक्शन हाउसेस थे वो उन्होंने बोला कि वो कॉस्ट उसमें ज़्यादा लग रही है तो वो प्राइस बढ़ाएंगे, लेकिन सेंटर ने बोला कि जित-, जैसे प्राइस थे वैसे ही रहेंगे। और नेक्स्ट न्यूज़ जो हमारी है वो जुड़ी हुई है कि दिल्ली गवर्नमेंट से। दिल्ली गवर्नमेंट ने बोला है कि कर्व करने के लिए, कर्व का मतलब होता है कंट्रोल करना, कि जो कोविड नाइन्टीन के केसेस हैं उनको कर्व करने के लिए अलग-अलग तरह से वो प्ला-, प्लान क्या कर रहे हैं कि क-, क्योंकि अब तक जो दिल्ली में केसेस है वो एट पॉइंट फाइव, अ, लगभग साढ़े आठ हज़ार का मार्क उन्होंने जो मार्क था उसको क्रॉस कर गए हैं। उसी के चलते बोला गया स्कूल वगैरह बंद रहेंगे फर्दर नोटिस तक, है ना, कि अगला जब तक अगली नोटिस नहीं आती है। और यूपी में क्या हुआ है कि भाई बड़ी गड़बड़ी हो गई, ये बहुत ही गलत है कि गलत क्या है इसमें कि जिनको टीका देना चाहिए था किसका, वैक्सीन कोविड नाइन्टीन का देना चाहिए था, और उनको टीका किसका दे दिया गया कि three given rabies vaccine instead of COVID nineteen jab. Jab का मतलब वैक्सीन होता है, तो मतलब उनको कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन देना चाहिए, उन, उनकी जगह पर किसको वैक्सीन दे दिया गया, रे-, रेबीज़ के दे दिया गया। और जो फार्मासिस्ट था उसको सस्पेंड कर दिया गया है यूपी के शामली डिस्ट्रिक्ट में। तो ये न्यूज़ थी। अब थोड़ा सा कॉलम्स में देख लेते हैं, उसके बाद हम चलेंगे अपने एडिटोरियल की तरफ। तो बोला क्या क्या है देख लेते हैं। जो न्यूज़ है वो इसमें ये बोला गया है कि will end trial in marines case, case after Italy pays rupees ten crore से सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर इटली दस करोड़ रुपए पे कर देता है, किसको पे करेगा कि इटली के जो, अ, नेवी ऑफिसर्स थे उन्होंने केरला के दो मीन्स लोगों को मारा था, तो उसके चलते उन्होंने बोला कि अगर इटली दस करोड़ रुपए उनकी फैमिली को पे कर देता है तो के ट्रायल नहीं चलेगा। नेक्स्ट है कि seven militant gun down in encounters in Pulwama and Shopian. तो गन डाउन का मतलब होता है मार गिराना, कि मार गिराए गए पुलवामा में और सोफियान डिस-, जो क्षेत्र है वहाँ पर सात मिलिटेंट को मारा गया कल। नेक्स्ट अगर न्यूज़ देखें तो ब्रिटेन के जो प्रिंस थे Philip, husband of Queen Elizabeth, Elizabeth के जो क्वीन, क्वीन एलिजाबेथ है उनके जो हस्बैंड थे डाइज एज्ड नाइन्टी नाइन, मतलब कि वो निन्यानवे साल के हो गए थे तब उनकी क्या हुई, डेथ हुई है। और हर्षल से spell de Villiers knock help RCB edge MI in opener का मतलब कि आरसीबी जो, अ, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु है उसमें हर्षल की जो अच्छी गेंदबाजी और डिविलियर्स का नॉक जो रहा अच्छे रन बनाए, उसने, अ, हेल्प की आरसीबी की, उसने किनारे लगाया। एज का मतलब किनारे लग, एक तरह से करना कि इसको एमआई इन ओपनर, मतलब कल पहला मैच था किसका, मीन्स, अ, आईपीएल जो इंडियन प्रीमियर लीग है उसका पहला कल मैच था, तो उसमें आरसीबी ने हरा दिया किसको, एमआई को, मुंबई इंडियंस को। <clears throat> तो ये हमने न्यूज़ देखी। आज हम थोड़ा सा अलग डिस्कस करने वाले हैं कि आज हम रहेगा हमारा रिलेटेड, अ, एडिटोरियल से ही, लेकिन वो थोड़ा सा क्या रहेगा, असेंबली पोल से रिलेटेड रहे, रिलेटेड रहेगा। तो आज हम थोड़ा सा जा रहे हैं वेस्ट बंगाल की तरफ और देखेंगे कि वहाँ पर क्या चल रहा है, कि जो क्योंकि सबसे बड़ा इशू वही है कि मीन्स वेस्ट बंगाल में जो पॉलिटिक्स है, है ना, वो सब कुछ चेंज करने वाली है। नया वहाँ पर मीन्स एक तरह से किंग होने वाला है कि मुख्य सीएम बनने वाला है। देखते हैं क्या होता है दो मई के रिजल्ट के बाद। तो ममता जो आज हम पढ़ने वाले हैं, ये Mamata alleges, alleges plot to kill her, मतलब कि ममता जो ममता बनर्जी हैं वहाँ की चीफ मिनिस्टर अब तक की जो रही, उन्होंने क्या बोला, अलेजेस का मतलब होता है कि दोषारोपण करना, प्लॉट का मतलब षड्यंत्र, टू किल हर। उन्होंने ये दोषारोपण किया है कि प्लानिंग हुई है किसको, उनको मारने की, जान से मारने की, है ना, कि इसकी प्लानिंग की गई, उन्होंने ये बोला है। और Amit, Amit Shah says the chief minister is trying to create anarchy in state. तो अमित शाह ने कहा है, वो कह, अमित शाह का कहना है कि जो चीफ मिनिस्टर है ना, वो प्रयास कर रही हैं टू क्रिएट, क्रिएट करने का। एनार्की मतलब क्या होता है कि मतलब एक तरह से, आ, बोल सकते हो कि अव्यवस्था, है ना, कि मीन्स अराजक, अराजकता फैलाने का प्रयास कर रही हैं वो, अ, स्टेट में, उसकी इन्होंने ये बोला। आप वन बाय वन डिस्कस करते हैं, देखते हैं कि क्या है, है ना। और थोड़ा सा हम देखेंगे स्ट्रक्चर आज इसका हम देखने वाले हैं कि इसी वजह से हमने थोड़ा सा आज इजी लिया हुआ है कि अलग-अलग चेंज करते रहे हम। जैसे स्टार्ट करें अगर तो इस, क्या बोला गया, बोला गया कि the campaign for the West Bengal assembly polls is getting shriller with every passing day. तो यहाँ से हम अगर स्टार्ट करें तो ये हमारी वर्ब हो गई है ना, इसके पहले वाला हमारा सब्जेक्ट है, कह, सब्जेक्ट है, कह रहे हैं कि कैंपेन, कैंपेन का मतलब जो अभियान है कहाँ पर, वेस्ट बंगाल में असेंबली पोल्स के लिए, इज है गेटिंग, है ना। तो इज गेटिंग का मतलब होता है क्या हो रहा है, श्रिल, श्रिल का मतलब आवाज़ होती है, जैसे गाड़ियाँ वगैरह चलती हैं और बहुत ही जो कानों का आवाज़ ख़राब लगती है उसको श्रिल आव-, श्रिल आवाज़ बोला जाता है। तो श्रिलर हो रही मतलब कि चीज़ें और वहाँ पर ख़राब हो रही विद पासिंग डे, मतलब जैसे जैसे दिन पास हो रही हैं वहाँ पर चीज़ें और क्या हो रही हैं, ख़राब हो रही हैं ना, कि मतलब एक तरह संघर्ष चल रहा है वहाँ पर, है ना। आगे देखें, ऑन फ्राइडे, फ्राइडे को क्या हुआ, chief minister Mamata Banerjee alleged, alleged का मतलब कि मीन्स दोष लगाया, that there could be plot to assassinate her. ये जो वर्ड, वर्ड है, है ना, असैसिनेट, असैसिनेट का मतलब एक होता है नॉर्मल होता है मर्डर होता है, और एक होता है असैसिनेशन। तो असैसिनेशन क्या होता है कि किसी जब राजनीति, राजनीति वाला जो पॉलिटिक्स, पॉलिटिशियन होता है उसकी जब कोई ग्रेट पर्सनालिटी होती है उसकी जब मर्डर होता है उसका, तो वो असैसिनेशन होता है। ये वर्ड एसएससी में कई बार पूछा गया है, तो इसको आप याद कैसे करोगे। असैसिनेशन का मतलब होता है राजनीतिक हत्या या कोई ग्रेट पर्सनालिटी हो उसकी जब मर्डर किया जाता है तो उसको असैसिनेशन बोलते हैं।
इसको आप कैसे, ये स्पेलिंग एरर में पूछता है कि मतलब स्पेलिंग इसकी मर्ज करके दे देगा और फिर आपसे पूछेगा चलो भाई बताओ इसका स्पेलिंग कौन सी सही है। तो इसको आप कैसे याद रख सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा ए लिखा, फिर उसके बाद डबल एस लगाया हुआ है, है ना, फिर हमने ए लिखा है, फिर डबल एस लगाया हुआ है, है ना, फिर मैंने आई लिखा है, है ना। इसको मैं फिर से लिखता हूँ ताकि थोड़ा आ जाए। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा ए, फिर डबल एस, तो ये क्या हो गया, फिर हमने लिखा ए, फिर लिखा डबल एस, है ना, फिर लिखा आई, है ना, फिर N A T I O N nation. तो इसको देखो हमने तीन भागों में ब्रेक किया है। एक तो ये वाला पार्ट है ना, A double S means S का मतलब गधा होता है, फिर देखो ए डबल एस एस का मतलब गधा होता है, आई का मतलब मैं होता है, नेशन का मतलब राष्ट्र होता है ना। तो ती इसको हम चार पार्ट में डिवाइड कर लेंगे तो आसानी से इसको क्रम में याद कर सकते हैं। कैसे, एक गधा, उसके पीछे दूसरा गधा, उसके पीछे मैं, मेरे पीछे राष्ट्र, है ना। तो जैसे एक गधा ए डबल एस, दूसरा गधा ए डबल एस, मैं का मतलब आई, और N A T I N nation का मतलब राष्ट्र। तो अब असैसिनेशन की स्पेलिंग आपको भूलेंगे नहीं आप लोग, है ना। कैसे, एक गधा ए डबल एस, दूसरा गधा ए डबल एस, मैं, आई, नेशन, राष्ट्र हो जाएगा, है ना। तो ये इसको मैसेज को याद कर सकते हैं। मतलब वो कह रहे हैं कि असैसिनेशन, असैसिनेट का मतलब वर्ब बनाया गया, तो कह रहे ममता जी ने कहा है कि भाई उनकी प्लानिंग हो रही है, उनको मारने की, जान से मारने की, उनकी हत्या करने की प्लानिंग चल रही है ना, ऐसा उन्होंने बोला है। होता क्या है आगे देखते हैं। एड्रेसिंग, एड्रेस के कई सारे मीनिंग हैं भाई। एड्रेस का मतलब क्या होता है कि हल करना भी होता है, और एड्रेस का मतलब संबोधित करना भी होता है, एड्रेस का मतलब पता भी होता है। तो यहाँ पर जो एड्रेस का मतलब है वो संबोधित करना है। Addressing a public meeting at Memari in, ठीक है, बर्धमान, बर्धमान मतलब जगह का नाम है, वहाँ पर वो पब्लिक को एड्रेस करते हुए मिस बनर्जी सेड, उन्होंने कहा Amit Shah how much money you have, मतलब कि इन्होंने अमित शाह को संबोधित एक तरह से उनको टारगेट, टारगेट करते हुए बोला कि तुम्हारे पास कितना मनी है, यू आर स्पेंडिंग करोड़, तुम मीन्स करोड़ में पैसा स्पेंड कर रहे हो, from way where you have got so much money, कि इतना सारा पैसा तुम कहाँ से लाए हो, कहाँ से तुमको मिला है। इतने सारे उन्होंने सवाल उनसे पूछे, मतलब एड्रेस करते हुए उन्होंने पूछा। Now that I said this, है ना, कि I know there could be a plot to assassinate me, assassinate me. उन्होंने कहा कि अब मैंने इतना बोल दिया है तो हो सकता है कि अब मेरा असैसिनेशन हो, मेरी, अ, हत्या हो सकती। इन्होंने ये बोला कि ये बोला है ना, रैली में इन्होंने, अ, करते हुए बोला। आगे देखिए उन्होंने बोला कि they have injured, they have injured, uh, my leg, भाई उन, उनका पैर, उन्होंने बोला कि मेरा पैर, अ, इंजर्ड कर दिया है। So now there could be a plot to assassinate me, कि मीन्स यहाँ पर प्लॉट हो सकता है, कुड उन्होंने बोला, संभावना जता रही हैं कि there could be a plot to assassinate me, कि हमको असैसिनेट किया जा सकता है। But I do not care, कि मुझे परवाह नहीं है, as long as I am alive, mean जब तक मैं जिंदा हूँ, I will keep talking about issues, मैं इश्यूज़ के बारे में बात करती रहूँगी, है ना। कि ये कीप टॉकिंग, कीप जो कीप होता है ना उसका हम इस्तेमाल कब करते हैं, कीप के साथ जब हम वर्ब में आईएनजी लगाते हैं तो वहाँ पर काम का मतलब होता है जारी रहना, कीप ऑन पूरा होता है, लेकिन आप कीप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक स्ट्रक्चर हो गया, है ना। नेक्स्ट अगर देखें कि जैसे मैंने बोला कि मैं पढ़ता ही रहता हूँ तो I keep studying, वह बोलती रहती, बोलती ही रहती, तो she keeps speaking, तो इस तरह हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे देखिए, the chief minister's remarks come soon after the election commission of India issued two notices to her. मतलब कि कह रहे हैं, राइटर कह रहा है कि ये जो रिमार्क उनकी टिप्पणी है ये तब आई है कि सून आफ्टर, किसके बाद में, कि इलेक्शन कमिश्नर ने उनको इशू किया था, दो नोटिस उनको भेजे थे, है ना। अब किससे जुड़े हुए थे नोटिस, जरा देख लेते हैं। In one in connection with करके जो पहला जो जुड़ा था ना वो किससे जुड़ा हुआ था कि आ, बाय उनका जो रिमार्क था, उन्होंने टिप्पणी की थी by her, by her against division of minority votes, है ना, कि मतलब उन्होंने कि माइनॉरिटीज़ को बोला था कि तुम सब लोग हम ही को वोट करो, इकट्ठा करो और बीजेपी को मीन्स यहाँ से भगाओ, इन सब के खिलाफ उन्होंने बोला था, उसके रिगार्डिंग उनको नोटिस भेजा गया था। And other regarding her remarks asking women to means घेराव, ये देखो जी एच ई आर ओ घेराव, तो घेराव का मतलब ये हिंदी वर्ड था और इंग्लिश में इसको कन्वर्ट किया गया, इंग्लिश में भी लिया गया है। ये घेराव का मतलब होता है कि घेरना चारों तरफ से, तो कह रहे सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्सेस को क्या करो, घेरो। डिप्यूटेड का मतलब जो तैनात किए गए on election duty in West Bengal, तो वेस्ट बंगाल में जो फोर्सेस तैनात किए गए उनको आप घेरो, उन्होंने ये बोला है, बोला था। तो इसके चलते इलेक्शन कमीशन ने इनको क्या किया था, नोटिस भेजा था। अब आगे speaking at another public meeting, मतलब एक दूसरे पब्लिक मीटिंग में बोलते हुए मीन्स मिस बनर्जी हिट, बनर्जी ने क्या हिट किया, हिट आउट उन्होंने बोला कि that election commission saying, election commission कह रहा है कि she will continue, that she will continue speaking about the interference of the central reserve force, है ना। कह रहे कि अनदर, ओ साथ ही में उन्होंने बोला election commission saying she will continue speaking about interference of the central police, uh, central reserve police force, है ना, till it's stop working for the Bharatiya Janata Party. कह रहे कि जब तक ये भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करना बंद नहीं कर देंगे तब तक ये बोलती रहेंगी, है ना। और इन्होंने बोला कि I will continue speaking about the interference of the C R P F till it stops working for the BJP. मतलब कि कह रहे कि जब तक बीजेपी के लिए ये काम करता रहेगा, सीआरपीएफ फोर्सेस काम करती रहेंगी, कि तब तक मैं इसके बारे में बोलती रहूँगी। वंस it does, कि कह रहे एक बार ये हो जाए, that I will salute the force. कह रहे कि अगर ये मीन्स भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करना बंद कर देंगी, है ना, तो मैं इनको सैल्यूट करूँगी फोर्स को। I do not care anything about your E C I's show cause letters. कह रहे हैं कि जो इलेक्शन कमीशन ने उनको नोटिस भेजे हैं उनकी वो कोई केयर नहीं करती। She said addressing rally at, ठीक है, जमालपुर में रैली को एड्रेस करते हुए इन्होंने ये बोला, है ना। नेक्स्ट जो उन्होंने आगे बोला, ओके जस्ट नेक्स्ट में उन्होंने ये बोला कि मीन्स मीन वाइल साथ ही में senior BJP means senior BJP leaders की बात करें तो जिसमें कौन कौन शामिल है, अमित शाह शामिल है, होम मिनिस्टर अमित शाह शामिल है, party president JP Nadda targeted the Trinamool Congress chairperson during their rallies. मतलब कि उधर ममता बनर्जी उनको अक्यूज़ कर रही हैं, मतलब कि टारगेट कर रही हैं, और इधर किसको टारगेट किया जा रहा है कि जेपी नड्डा जो कि हेड हैं बीजेपी पार्टी के, और जो होम मिनिस्टर हैं वो किसको टारगेट कर रहे हैं, ये टारगेट कर रहे हैं कि ममता जी को, ममता बनर्जी को टारगेट कर रहे हैं। In my entire political career, कह रहे हैं कि इंटायर पॉलिटिकल, अच्छा ये करियर होता है और मीन्स एक होता है कैरियर, तो कैरियर का मतलब ले जाना होता है, करियर जो पेशा होता है उसको करियर पढ़ते हैं, है ना। In my entire career, career political career I have never seen chief minister और party chief use the words that Mamata Banerjee using against the central forces. कि अमित शाह ने बोला कि आ, मैंने कोई अभी तक नहीं देखा, मीन्स ऐसा कोई पर्सन नहीं देखा, एक चीफ मिनिस्टर नहीं देखा या फिर पा, पार्टी प्रेसिडेंट नहीं देखा जो फोर्सेस के अगेंस्ट ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करे। Why she trying to create anarchy. तो और उन्होंने बोला कि जो ये ममता बनर्जी हैं ये मतलब अराजकता फैलाने की कोशिश क्यों कर रही हैं, क्वेश्चन उन्होंने पूछा। आगे उन्होंने बोला कि Mister Shah said addressing journalist in Kolkata, Kolkata में ऐसा एड्रेस करते हुए उन्होंने बोला। The home minister said that during the polls the forces are are not under the control of home minister but the election commission of India का। साथ ही में उन्होंने ये बोला कि अमित शाह ने ये बोला कि भाई ड्यूरिंग जब पोल्स जब इलेक्शन होते हैं तो जो फोर्सेस होती हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर नहीं आती हैं, इलेक्शन कमीशन के अंतर्गत आती हैं, ऐसा उन्होंने बोला, है ना। और Amit Shah raise the issue of infiltration. Infiltration का मतलब होता है कि जो लोग बांग्लादेश वगैरह से इंडिया में प्रवेश कर रहे हैं, वेस्ट बंगाल में प्रवेश प्रवेश कर रहे हैं और वो मीन्स वहाँ की जो गवर्नमेंट है उसके साथ वोटिंग कर रहे हैं, तो उनका उन्होंने मुद्दा उठाया है, घुसपैठ का मुद्दा उठाया। Said that the people of Kolkata are concern about the issue, मतलब कि इस मुद्दे के बारे में कोलकाता के लोग क्या हैं कि बहुत ज़्यादा कंसर्न है, चिंतित हैं। He also said Mister Banerjee's appeal for minority unity during the voting show that minority votes are drifting away. Minority drifting drift away का मतलब होता है दूर हो जाना फ्रॉम द तृणमूल कांग्रेस। कि ये कह रहे हैं कि जो ममता बनर्जी की जो अपील है माइनॉरिटी से कि, कि उनके साथ वोट करें, तो इसका सीधा मतलब ये लग रहा है कि जो ममता बनर्जी को लोग छोड़ रहे हैं, है ना, इस वजह से ऐसा वो बोल रही हैं। तो ये सारी बातें उन्होंने ऐसा बोला। The home minister held डोर टू डोर कैंपेन मतलब कि होम मिनिस्टर जो क्या कर रहे हैं कि भाई door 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 to door मतलब दरवाज़ों पर जा कर के, हर घर जा कर के कैंपेन चला रहे हैं in the heart of city, city में। And constituency that Mister Banerjee had represented in 2011 and 2016, मतलब 2011 और 16 में ल-, उन्होंने वहाँ से इलेक्शन लड़ा था, तो वहाँ जा कर के वो घर घर जा कर के प्रचार प्रसार कर रहे हैं। मिस्टर शाह पार्टिसिपेटेड, उन्होंने भाग लिया इन रोड शो इन, ठीक है, अ, Jagaddal in North 24 Pargana, while Nadda was present, uh, present at a road show in, ठीक है, बर्धमान, मतलब कि बर्धमान जो जगह है वहाँ नड्डा वर्धमान में रहे और रोड शो में कौन रहा, मिस्टर, मिस्टर शाह ने पार्टिसिपेट किया। तो मतलब ये सारी चीज़ें वहाँ पर चल रही हैं, कहाँ पर कि वेस्ट बंगाल में। तो मतलब अभी तक एक दूसरे के ऊपर दोषारोपण हो रहा है और जो ममता बनर्जी हैं उनको कहीं, कहीं ना कहीं ये लगने लगा है कि उनकी सरकार पावर से अब चली जाएगी और मीन्स जो एक तरह से जो लक्ष्य, जो झुकाव है बीजेपी की तरफ बढ़ रहा है, है ना। तो ये सारी चीज़ें थी, हमने डिस्कस किया। तो आज यहीं पर ख-, मीन्स रोकते हैं और नेक्स्ट टाइम फिर मिलेंगे नए डिस्कशन के साथ, नए एडिटोरियल के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, है ना। यस।